नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। इस वीडियो में देखेंगे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जीके और मैथ के। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो गाइस, आज के सेशन में पहला क्वेश्चन है, हिंदू विधि पर एक पुस्तक मिताक्षरा किसने लिखी? तो ये लिखी थी विज्ञानेश्वर ने। अगला है, लोकसभा में कोरम पूर्ति हेतु सदस्यों की न्यूनतम आवश्यक संख्या कितनी निर्धारित है? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, कुल सदस्यों का एक बटे दस भाग। भारत का प्रथम फील्ड मार्शल कौन था? तो option A H H K Manekshaw. All India Radio की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो ऑल इंडिया रेडियो की स्थापना हुई थी ऑप्शन सी 1936 में। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन बी 28 फरवरी को मनाया जाता है। निम्न में से कौन एक अदिश राशि है? ऑप्शन बी दाब, या कह सकते हैं प्रेशर। प्रेशर क्या है? एक अदिश राशि है। अगला है एल्यूमिनियम का अयस्क है, तो एल्यूमिनियम का अयस्क हो जाएगा ऑप्शन ए बॉक्साइट। आरएनए का पूर्ण रूप क्या है? तो ऑप्शन बी राइबोन्यूक्लिक एसिड। अगला है वायु क्या है? तो वायु जो होता है वो होता है ऑप्शन सी मिश्रण होता है। आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है? आयोडीन की कमी से रोग रोग जो होता है वो होता है गंडमाला। यदि इंटरनेट में एक ईमेल का पता है तो इसका ये जो अमार्स डॉट ओ आर जी क्या दर्शाता है? तो ऑप्शन बी डोमेन का नाम दर्शाता है। एलसीडी का विस्तारित रूप क्या है? तो option D liquid crystal display. Reusable optical storage का टिपिकली एक्रोनिम निम्न में से कौन होगा? तो option D C D R W. Computer को कौन बताता है कि इसके कंपोनेंट्स का प्रयोग कैसे किया जाए? तो option A utility. Word processing प्रोग्रामों में किस प्रकार की फाइलें बनाई जाती हैं? तो डॉक्यूमेंट फाइल। अगला क्वेश्चन है गाइस, पाँच हज़ार रुपये का चार प्रतिशत वार्षिक दर से दो वर्ष का साधारण ब्याज क्या होगा? देखिए आपका मूलधन आपका पी बराबर कितना है? पाँच हज़ार रुपया।
चार परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से, मतलब स्मॉल are कितना है, चार प्रतिशत, और दो वर्ष का साधारण ब्याज, मतलब टी, समय आपका कितना है, टू ईयर्स। तो आपको साधारण ब्याज बताना है। तो एस I equal to क्या होता है साधारण ब्याज, P into R into T upon hundred. P का मान कितना है पाँच हज़ार, आर की वैल्यू है चार, टी की वैल्यू है दो, और बटे में हो जाएगा आपका हंड्रेड। दो जीरो से दो जीरो कटा, देखिए पाँच पचास इंटू आठ, तो आठ पंच चालीस, तो आपका आंसर आ जाएगा चार सौ। चार सौ रुपये आपका आ जाएगा। Option A is right answer. Question है, यदि तीन सौ मीटर लंबी एक रेलगाड़ी, तो डिस्टेंस आपकी कितनी है, डी कितना है तीन सौ मीटर, और यूनिट देखिए इसमें यहाँ पर मीटर में है, और आगे देखिए बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा की चाल, स्पीड कितनी है बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा, और ऑप्शन में भी आपका देखिए यूनिट जो है वो सेकंड में है, इसलिए हम लोग चाल को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करेंगे। तो किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे, पाँच बटे अठारह का मल्टीप्लाई, तो अठारह चौक बहत्तर, तो चार में पाँच का गुणा करेंगे तो बीस मीटर प्रति सेकेंड आपका आ जाएगा स्पीड। आगे क्या कहता है, चाल से चल रही है, एक खंभे को पार करने में रेलगाड़ी को कितना समय लगेगा, तो स्मॉल टी की वैल्यू बतानी है। तो चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटे समय, मतलब चाल बराबर दूरी बटे समय, तो हमें समय बताना है, तो टी यहाँ से क्या हो जाएगा, डी अपान एस। डी कितना है तीन सौ मीटर और एस कितना है बीस, एक जीरो से एक जीरो कटा, दो से तीस कट जाएगा, तो आपका आ जाएगा पंद्रह, तो आपका कितना आ जाएगा पंद्रह second. Option A is right answer. Question है बहुत ही सिंपल सा है, देख लेते हैं। थ्री एक्स प्लस वाई और two x minus three y को हल करना है, तो सिंपल सा है, सॉल्व करते हैं। थ्री एक्स प्लस वाई एक कोष्टक में, दूसरे कोष्टक में two x minus three y. तो सबसे पहले थ्री एक्स को लेते हैं, थ्री एक्स का मल्टीप्लाई टू एक्स में करते हैं तो थ्री सिक्स एक्स स्क्वायर, फिर थ्री एक्स का माइनस थ्री वाई में करते हैं तो माइनस का नौ एक्स वाई, फिर प्लस लगाया क्योंकि यहाँ पर भी प्लस का बाई है। अब बाई का मल्टीप्लाई प्लस टू एक्स में करेंगे तो टू एक्स बाई, अब बाई का थ्री बाई में करेंगे माइनस के तो माइनस का थ्री बाई स्क्वायर आ जाएगा। ओके गाइस, अब देखिए ये सिक्स एक्स स्क्वायर हो जाएगा, माइनस का थ्री बाई स्क्वायर ये हो जाएगा। अब नौ एक्स वाई से टू एक्स वाई जाएगा तो माइनस का सेवन एक्स वाई आ जाएगा। अब ये जो निकल कर आया यही आपका आंसर हो जाएगा। ये किस में आ रहा है आपका, ये जो आ रहा है आपका ऑप्शन सी में आ रहा है।
Option C is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। एक देखिए संख्याएं आपको दी हैं, बावन, पचपन, छप्पन, पचपन, चौवन, तिरपन, पचपन, तिरपन, इक्यावन और सत्तावन। तो इसका बहुलक क्या होता है? बहुलक जो आपका होता है, तो मैं आपको बता देता हूँ बहुलक जो कैसे निकालना होता है। आपको बहुत सारी संख्याएं दे दी जाएंगी और उसमें आपको बहुलक पूछ दिया जाता है। तो उन संख्याओं में जो संख्या सबसे ज़्यादा बार रिपीट होती है वही आपका बहुलक हो जाएगा। देखिए कि इसमें देखिए बहुलक क्या होगा आपका पचपन, क्योंकि पचपन एक दो फिर तीन, तीन बार रिपीट हो रहा है पचपन, तो आपका बहुलक क्या हो जाएगा ऑप्शन सी पचपन है। एक बटा दो प्लस एक बटा चार का मान क्या होगा, तो इसको कैसे करेंगे? तो यहाँ पर देखिए हम लोग एक बटा चार बना लेते हैं, मतलब हर को बराबर कर लेते हैं दोनों में। तो ऊपर भी दो का मल्टीप्लाई कर देंगे, नीचे भी दो का मल्टीप्लाई कर लेंगे, तो आपका एक बटा चार सॉरी दो बटा चार ये हो जाएगा, फिर प्लस एक बटा चार। अब एलसीएम ले लेंगे चार, ऊपर कितना हो जाएगा टू प्लस वन, आंसर आ जाएगा तीन बटा चार। Option B is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है, दो अंकों की बड़ी से बड़ी अभाज्य संख्या बताइए। तो दो अंकों में आपको बताना है, तो बड़ी से बड़ी अभाज्य संख्या ऑप्शन के हिसाब से आपकी कौन सी हो जाएगी सत्तानवे। ओके, क्योंकि सत्तानवे जो है बड़ी से बड़ी दो अंकों की अभाज्य संख्या, पहले तो आपका होता है सॉरी आपका हो जाएगा सत्तानवे, तो option B is right answer. अभाज्य संख्या भाई होती है जो स्वयं से कटेगी और एक से कटेगी। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन है आठ कामा तेरह कामा पच्चीस कामा दस कामा उन्नीस कामा बाईस कामा छत्तीस का औसत ज्ञात कीजिए। तो एवरेज क्या होता है, औसत क्या होता है, पदों का योग, पदों का योग बटे पदों की संख्या। तो निकाल लेते हैं, पदों का योग कर लेते हैं। पद का आपके कौन कौन से हैं, आठ है, फिर तेरह है, जोड़ दो सभी को, फिर है पच्चीस, पच्चीस को जोड़ देंगे, फिर देखिए दस उन्नीस, दस प्लस उन्नीस प्लस फिर है बाईस प्लस छत्तीस। और पदों की संख्या, पदों की संख्या देखिए कितनी है, एक दो तीन चार पाँच छः सात। पदों की संख्या आपकी टोटल कितनी है, सात, तो आपका बटे में सात आ जाएगा। ऊपर योग करने पर आपका आएगा एक सौ तैंतीस, फिर बटे में सात, इसको काटेंगे तो आपका कितना आंसर आ जाएगा उन्नीस, तो आंसर हो जाएगा option D is right answer. तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू, धन्यवाद।